नमस्कार जोस्तों स्वागत है आपको मेरी चैनल में फिर से इग्मार मैं हूँ आपकी वही अंजली एक अजनमी से मुझे इतना प्यार क्यूं है? इंकार करने पर चाहत का इकरार क्यूं है? उसे पाना नहीं मेरी तकदीर में शायत फिर भी हर मोड पर उसी का इंतजार क्यूं है? जी हाँ आपके सही सुना हम आज की डेली राजवल की बात कर रहे हैं सबसे मेले आज जिनका बर्डे है या अनुवर्सरी है उनको मेरी तरफ से धेर सारे गुट विशिज तो चलिए शुरू करते हैं मनुष्य कितना भी गोरा क्यूं न हो लेगिन उसकी परचाई हमेशा काली होती है मैं शरेष्ठ हूँ ये आतम विश्वास है लेकिन सिरफ मैं ही शरेष्ठ हूँ ये अहंकार है आपको भी हमेशा अपने आपको विनम्र रखना चाहिए एक विनम्र इंसान ही बुलंदियो को चू सकता है आप खुद ही देख लो कि रावन अहंकारी था और उसका भाइव बीशन विनम्र सभावाला था और अंत में जीत विनम्रता की हुई चीवन में तीन मंत्र याद रखना आनंद में वचन मत दीजिए क्रोध में उत्तर मत दीजिए और दुख में मिरने मत लीजिए दुनिया का हर शोंक पाला नहीं जाता काज की खिलोनों को उचाला नहीं जाता महनक करने से मुश्किल हो जाती है आसान क्योंकि हर काम तकदीरों पर टाला नहीं जाता मत सोच कि तेरा सपना क्यों बूरा नहीं होता हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता जिस इंसान के करम अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता हिम्मत रखिये होसला रखिये फिर देखिये आप क्या हासल करते हैं बस अपने लक्ष पर डट तो चलिए बात कर लेते हैं आज की डेखर देली नाशी फल की वारेमें सबसे पहले में आपको बता दूएंँ कि आज आपके लिए जो है लखी कलर रहने वाला है वो रहेगा जो सकते हैं अज के लिए पिंक और लकी नंबर रहने वाला है आज का नंबर नाइन आज आपकी काम जो है समय के इनुशार complete होते नज़र आएंगे आपको अगर कोई property खरीने का आप सोच रहे हैं, मन मना रहे हैं तो अच्छी तरह से पहले जांच परताल कर लिजे, तभी फैसला करें किसी सज्जन से मिलने का मौका मिलेगा जिसे आपके विचारों में काफी positive बदलाव होते नज़र आएंगे आज का दिन मन में कुछ चिंताएं भी बनी रहेंगी, specially आपके बच्चों को लेकर जिसकी कारण आपकी काम में focus बिगड़ सकता है या डावाडोल हो सकता है किसे के बाद को ज़रा दिल पर भी मत लगाएगा वनना आप जो है ज़र आपको बैठेंगे बस अपने आप पर जो है आपको भरोसा करना है आप सब कुछ कर सकते हैं, आप किसी से कम नहीं है आज धन पर जो है धन आपका आगवन हो सकता है काफी हद तक धन कमा पाएंगे आए में वृद्धी बढ़ रही है आपने नज़ेक व्यक्ति की मदद करके आपको बहुत ज़्यादा सुकून और शान्ती मिल सकते है स्टूरेंट्स को भी प्रतियोगिता से रिलेटिड परिक्षा में सफलता मिलने की योग बन रही है प्रापटी करेने की हाथ रेखा भी बन सकते है आज आज दूसरों की अलोचना में भागी दर मत बनेगा इससे आपके जो समन्द है वो बिगड़ सकते है और मामले से बात पर आज दोस्तों से टकरा भी हो सकता है अपने व्यक्तिकत कारियों पर भी आज आपको ध्यान देने की बहुत ही ज़ादा जरूरत है आज का दिन आपके लिए कुछ बड़ी सफलता भी लेकर आ रहा है अज आप अपने टार्गेट की आसपा से पहुंचने वाले हैं यखीन मारी आप जरा टार्गेट कम्ट्रीट करने ही वाले हैं जिससे आपको काफी सुकुन और रहत मिलने वाली है लोग आपकी कारिक शेमता से काफी प्रभावित भी होंगे और आपको अपनी टीम और अपनी दोस्तों से पूरा साथ मिल पाएगा किसे मामले में आपको कुछ विलंब की कारण चिर्चिराहट पन ऐसे सेतिया बन सकती है आपको इनसे बचना होगा कहीं आपका चिर्चिरापन कहीं आपके ही साथी को जरा नराज ना कर दे इस बात का भी ध्यान रखना होगा आज समय जो है ज्यान वर्धक और महत्तपुरन जानकारी प्राप्त करने का है यानि कि आपको काफी अच्छी चीज़ें मिलेंगी सुनने को समझने मों काफी नौलेज जो है आप पा सकते हैं आज के दिन किसे प्रेरे व्यक्ति से आज है मुलाकात हो सकती है जो आपको काफी प्रेरित कर सकता है मानसिक शांती जो है वो बनी रहेगी दैनिक वर रोज मर्रा के जो कारे है वो लगाता नौर्मरी चिलते ही जाएंगे लेकिन हाँ आपने व्यक्तिकत मामलों को भी नजर अंदाज मत कीजेगा वो जादा इंबॉडन है आप पर को इलजाम भी लगा सकता है लांचन लगा सकता है आपको भावनात्मक सपोर्ट की भी जरूरत पड़ेगी आज के दिन सरकारी मामलों में भी परिशानी पैदा हो सकती है जो लोग सरकारी काम करते है तो चलिए बागे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की बिजनस और करेड़ की तो आज विपार की व्यस्तिता के बीच में परिबार के लिए समय निकालना जरूर पड़ेगा लेकिन आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है लेडिस जो हैं समान से लेट इनल वेवसाई सफल रहेंगे आयात और निर्यात याने इंपोर्ट एक्सपोर्ट से लेटिर कारों में भी सफलता दिख रही है आज की दिन अपनी ओजनाव को किसी के समक्षी जादा जादा शेर मत कीज़ेगा अपनी परस्नर्टीजे अपने तक ही सीमित रखेगा तो जादा बैटर रहेगा आपके लिए अज आपके टीम आपके साथ काफी हद तक काम करना बसंद करेगे बहुत ही पॉजटिव रिजल्ट रहेंगे आपके मन में भी काफी अच्छी चीज़े चलती रहेंगे आपकी यू कहेंगे मन शान्त रहेगा आज की दिन आज जो है सांचेदारी से रिलेटिड बिजनस में जो है आपनी पैनी नज़र रखेगा कुछ रुके हुए कारे अधिकारियों के मदद से कंप्लीट हो पाएंगे कोई विपारिक सौदा हाथ लगने से आपको बहुत इच्छा लाव मिल सकता है दोड़ धूप उज़ादा रहेगी लेकिन काम आपका समय पर कंप्लीट होता नज़र आ रहा है इसके साथ ही आज आपको नौकरी में के प्रस्ताब भी नज़र आएंगे बहुत ही बढ़िया बढ़िया और आप एक ऐसी नौकरी पर विचार कर सकते हैं जो आपको सीखने में मदद करेगा यानि की नौकरी भी करेंगी और आपको सीखने में मिल जाएगा और यह काफे ज़्यादा प्लस पॉइंट है और इसे आप जरूर अगरिक कीजेगा आप जरूर ऐसी नौकरी जरूर कीजेगा तो चलिए आपने बात की आज की बिजनस और करेड के बात करते हैं आज के लव लाइफ की बारे में तो लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी के साथ कुछ मत भेद रहेंगे आज की दिन जिसका असर उनके स्वास्तवर्वी पर सकता है और इसलिए अपने सभाव में आपको नर्मी बनाकर रखना होगा अगर नर्मी नहीं बनाएंगे सकत रवाईया रखेंगे जो कि इन मानिया आपको रिलेशन जो है बिगाड सकते हैं अपना अपने साथी के साथ एक मज़ेदा शाम बिता सकते हैं काफी करीब रहेंगे आप एक दूसरे के आप एक संगीत कारिकरम में भी भाग लग सकते हैं या फिर किसी घर किसी आप रिलेटिव की घर यहाँ पर जा सकते हैं कोई गेच्चो के दर फंक्शन भी अच्चेंट कर सकते हैं आप दोरो इसके साथ ही आज जी evac साथ के साथ जो है आप काफी हितक समय तो बिताएंगे ही बाकी सब को ठीक ठा की नजर आ रहा है आज के दिन तो चल भी बागे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वासते के बारे में तो आज का दिन स्वास्ति कहता है कि गैस और बदहजमी की चीज़े नजर आ रही हैं, पेट आपका जो है डिस्टरब हो सकता है, तो डिस्टरब पेट को ठीक करने के लिए हमेशा मैं कहती हूँ कि लाइट वोजन कीजिएगा, दिन चेना को जड़ा अच्छे से बनाकर रहे योगा और जो है एक्सरसाइज आरा शामिल कीजिएगा, अज आपको हातों के उंगलियों पर चोट लग सकती है कई लोगों को, नसों में खिचाब हो सकता है, चोडों में दर्द बजरुगों को हो सकता है, ऐसे समस्याइं आज की दिन बने रहेगी, लगातार एक्सरसाइ रहेगा कि आज आज आपको जो है भगवान क्रिष्ट की पोजा करनी चाहिए, साथ ही में अगर आप उनके लिलाओं का गायन करते हैं तो वो भी बढ़िया रहेगा, काफे धार्मिक परवित्ती वाले हो जाएंगे और पॉजिटिव उर्चा आपके साथ बनी रहेगे, य जो है अगर आप जो है साथ बार नारिल वार कर अपने सेर से किसी दर्या में बहा देते हैं तो उससे नेगटिव उर्चा भी आपसे दूर चली जाएगे, तो दोस्तों अगर आप कोई वीडियो अच्छ लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमाने चैनल को सब्स्क्रा करना बिलकुल भी ना भूलेगा, धन्यवाद!